जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सामान्य विज्ञान के 15 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो क्वेश्चन दोस्तों आर्मी जीडी के लिए बहुत बहुत और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखते रहिएगा, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है एकदम अच्छे और सेलेक्टेड लेवल के हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, कैप्सूल का आवरण किसका बना होता है? ऑप्शन है आपके प्रोटीन, विटामिन, स्टार्च या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है option C starch. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, खाद्य संरक्षण हेतु अम्ल प्रयोग होता है। खाद्य संरक्षण हेतु कौन सा अम्ल प्रयोग होता है? तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है ऑप्शन ए बेंजोइक अम्ल। दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है एक से एक सेलेक्टेड लेवल के क्वेश्चन हैं, जो कि आपके प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर हुए हैं, आर्मी के रिटन एग्जाम हुए हैं, उनमें ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। ठीक है, तो एक एक क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग को अंग कौन सा होता है? तो दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि मानव शरीर का जो सबसे बड़ा अंग है वो होता है त्वचा, और मानव शरीर की जो सबसे बड़ी ग्रंथि है वो होती है यकृत। तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है ऑप्शन बी त्वचा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर अंग की बात हो रही है। ठीक, क्वेश्चन नंबर फोर है, मानव शरीर में मांसपेशियों की कुल संख्या कितनी होती है? मानव शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां होती हैं? तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है ऑप्शन डी छह सौ उनतालीस। क्वेश्चन नंबर फाइव है, शरीर के सभी कार्यों का नियंत्रण कौन सा अंग करता है? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है ऑप्शन सी मस्तिष्क। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें कि आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को भी हमारे टेलीग्राम चैनल से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? तो सबसे छोटी हड्डी होती है दोस्तों शरीर की स्टेपेज हड्डी, जो कि कान में होती है। ठीक है, और सबसे बड़ी हड्डी होती है दोस्तों आपकी फीमर, जो कि जांघ में होती है, यानी कि पैर में।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, मानव के जीवन काल में कितने दांत दो बार होते हैं? मानव के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है ऑप्शन डी बीस। ये जो बीस दांत होते हैं दोस्तों, ये दूध के दांत कहलाते हैं और ये एक बार गिरने के बाद में दोबारा फिर से विकसित हो जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर ऑप्शन डी बीस दांत। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें कि ये हमारा जो यूट्यूब चैनल है, इस पे आपके लिए इंडियन आर्मी की सभी तैयारियां कराई जाती हैं। जैसे आप इंडियन आर्मी में जीडी, टेक्निकल, क्लर्क या फिर किसी भी पोस्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं तो उसकी जो दोस्तों रिटन एग्जाम की तैयारी वो हमारे चैनल पर आपके लिए मिलती रहेगी। तो क्वेश्चन नंबर एट है, अस्थियों और मांसपेशियों को आपस में जोड़ता है। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा ऑप्शन डी टेंडन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नौ है, परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? तो परमाणु बम है दोस्तों नाभिकीय विखंडन पर आधारित। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर ऑप्शन सी नाभिकीय विखंडन। क्वेश्चन नंबर दस है, किसकी इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे अधिक होती है? किसकी इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे अधिक होती है? तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है आपका option C chlorine. Question number eleven की तरफ चलने से पहले बता दें कि आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं हमारे Telegram channel SHIVA ONLINE CLASSES से। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, किस पदार्थ को द्रव होना कहा जाता है? किस पदार्थ को द्रव होना कहा जाता है? तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही आंसर है option B petroleum. Next question की तरफ चलने से पहले आप सभी से दोस्तों रिक्वेस्ट है कि आप अगर इंडियन आर्मी में तैयारी कर रहे हैं, इंडियन आर्मी में वर्दी पहनना चाहते हैं, फौजी बनना चाहते हैं, तो आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करें और ख़ुद भी इसको सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर आपके लिए इंडियन आर्मी की वैकेंसीज की भी डिटेल दी जाती है और साथ ही साथ उनके रिटन एग्जाम की भी तैयारी कराई जाती है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही आंसर है option B Alexander Fleming. Question number thirteen है, कौन सी गैस गोबर गैस कहलाती है? इनमें से कौन सी गैस है दोस्तों जो गोबर गैस कहलाती है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही आंसर है ऑप्शन ए मीथेन गैस गोबर गैस कहलाती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, डायनामाइट का आविष्कार किसने किया? तो डायनामाइट का आविष्कार किया था दोस्तों अल्फ्रेड नोबेल ने। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 14 का सही आंसर है अल्फ्रेड नोबेल, ऑप्शन बी। ठीक है, डायनामाइट क्या है दोस्तों? डायनामाइट जो है वो एक विस्फोटक है, उसका आविष्कार किया था अल्फ्रेड नोबेल ने। क्वेश्चन नंबर 15 है, तारे किस कारण टिमटिमाते हैं? आपने देखा होगा जब हम तारों को देखते हैं तो वो टिमटिमाते हुए नजर आते हैं, तो तारे ये किस कारण टिमटिमाते हैं? तो क्वेश्चन नंबर 15 का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, प्रकाश के अपवर्तन। तारे प्रकाश के अपवर्तन के कारण टिमटिमाते हैं। तो आप सभी को एक बार फिर से बता देना चाहते हैं कि इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को आप हमारे Telegram channel SHIVA ONLINE CLASSES से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।